नमस्कार भाईया वेणी अपना पंचे देखरायन है विराट के बगेली बुलोटिंग पूजा के साथ अपना प्रभार रात के बताई जाला ही वे देखे मामला वाही अब है अथाना प्रभारी शिवा अगरवाल का बताए नहीं बेज़ा है कल एक शिकायत आई थी मार्पीट की जिसका वीडियो भी वाइरल हो राया सोचल मीडिया पर उसमें धारा 327 के अंतरगत मामला पंजीवत किया गया है दोनों आरों की फुगिरफतार कर लिया गया है और आगे विवेचना की जाए मामला पुराना विवाद का और कुछ जो है नशेशे सम्मनित पाया गया था तो अभी विवेचना की जा रही है सारे तत्थ निकल कर सामने नहीं आये जो भी तत्थ निकल के आएंगे उसके साब से कारवाई की जाएगे बुलेटिन के अगली खबर माही रीवा के भारती रास्ट्री छात्र संगठन के वियम विद्याले के द्वारा फीस वसूली के खिलाफ जिला सिक्षा दिकारी रीवा का ग्यापन सौपी निमयाब नपताई देई के इसमय मा कारेकरता बताईन के कोरोना काल के फीस के वसूली प्रसासन कही रहा है जहां फीस भरे मा जो उन्छात्र सक्षम नहीं आहीं का विद्याले के परिक्षा से वन्चितव की इंजाला है नस्यू आई जिला अध्यक्ष रवी सुमित आरोप लगाईन के वोदाबाग माही संचाली थोई वाली के वीयम कारेकरता के प्रसासन कोरोना के समय माही आनलाइन कच्छन के नाम पर खाली वाटसाप ग्रूप मा मैसेच करिन जोने के वजवा ही अभी इसके वसूली की इंजाला ही वे हुए संगठन के कारेकरता ये कहिन कि उच्छातरन के हित खातिर लडाई लड़ी ही अई सुनाई थे एनस्यू आई कारेकरता का बताईन ही आज की प्रेस वारता है के विएम कॉन्मेंट स्कूल के संचाल सुतन सिंग जी के दौरा जो मेरे उपर सोसल मेडिया के माध्याम और इलेक्ट्रोलिक माध्याम के माध्याम से मैंने जो देखा जो मेरे उपर आरोप लगाए वही है उसकी खिलाप और उसको सचाई से अबगत कराने के लिए मैंने आज ये प्रेस वारता की है एक कहावद है कि जो चोर होता है वो दूसरों को भी अपनी कैसा ही समझता है सोतन सिंग जी का इतिहाद आप लोगों को जानने के जिवरत है सोतन सिंग जी सिच्छा घोटाला में करीब सिच्छा घोटाला में तीन साल की उनको सजा हुई थी वियों के पद में थे और उन्होंने सिच्छा जगात कहितना बड़ा घोटाला किया था कि उनको टर्मिनेट कर दिया गया था सिच्छा भिवार से उसके बाद वो प्राइवेट एक स्कूल खोले हैं और उसके अब उनका सिछा धोटाले से पे नहीं भराब तब वो प्राइवेट स्कूल खोल करके जो बच्चे पढ़ते हैं गरीब या मध्यमबर के परिवार के बच्चे उनसे जवरन फीज वसूली करके उसे अपना वसू से पूरे भारत वर्ष में संपूर भारत में एक दसम्राइव में प्रापधां था उनके द्वारा ना नसे के एक दिन can do प्रतारिक करके वार्ट्सप के माध्याम से पढ़ाई का उसमें वो फीस के लिए दवा बना रहे थे बच्चों को परिक्षा नहीं देने दिया रहा था इससे पहले भी जब अर्दवारची परिक्षा थी तब हमने जिला सिक्षा जिकारी के पास ग्यापन सौपा और हमने उसे मांग कि कि जिन बच्चों को परिक्षा नहीं देने दिया जा रहा ह। कुझना करेए वरना परिक्सा नहीं दिया जाएगा यह दिखिए जाएं यद्सка ङसे इनले-क-घिथारीlagen क्लाइक करते राज-वा-च्राइब उसके अंदर एससंकुल के अंदर् इसके य९ह मार्टन करमान गई तो इसमें वेरे लिए उनके द्वार्त जनकारी नहीं ती गई फिर मैंने शिख्षा जिख्षा जिकारी को लगाई गई यह देख लिए जांकारी कर शुचना कहते हूं जानकारी मागना डराना दमकाना है, जहां बच्चे पढ़ रहे हैं, वहां हमने मागा की खेल का मैदान कहा है, जो सिछच पढ़ा रहे हैं, उनकी योगिता क्या है क्या हो गलत है? जब आपको जानकारी ने दिगे, इसके उपर आपने अपील की कही है? जी हमने उसके बाद लिए सिक्षा दिकारी को अपील दी गई अबी उनके दोरा में कोई भी वह जानकारी नहीं दी गई हां जैसे सभी बच्चे पढ़ते हैं उनके दोरा यह भी आरूप लगाया गया था कि हमारे दोरा दो साल से फीस नहीं दी गई है यह मैंने उसकी रसी बाद वारे हैं देखे लिए नौ ग्यारा को नवंवर मैने में यह बच्चों की फीस हमने जमा किया अगर दो साल की हम फीस नहीं जमा करते हैं तो क्या यह रसी तो वारे पास आठी हमारी बाद सिर्प उनसे यही थी कि जब आफ ने करोना काल पे क्लास पढ़ाई नहीं कराई तो फीज फिस बात की तो उस आधियस को भी उन्हों नहीं माना और उन्हों ने खुली चुनाओती दी यहा थे अगर उन्हों ने परिक्षा दिल्वाद सह सो वेशते हैं तो किया है और श् joka की बातों वह अधैं चेहा होगा क्या पिसकी लिए आँज़ाएगो जी बिल्कुल हम आवाद उठाएं हमने जैसा कि कहा कि यहां जिले में LSUI लड़ाई लड़ रही है और प्रदेश में हमारे प्रदेश अध्या मंचुल त्रिपाठी जी जो कि रीवा जिले सी हैं वो लड़ाई लड़ाई और लड़ाई लड़ेंगे अब आप खुद सोच लीजे कि उनके द्वारा जो मेरे उपार आरोप लगाएगे हैं कोई उसका साथ मिला आपको अब तो मुझे खुद उनसे ड़द लगने लगाएगी कई उनके द्वारा मेरे उपर कुछ ऐसा हमला या कुछ वो न करवाचिया जैसी तरह कि आरोप लगा पारिवारी जमीन के चलते जहां एक पक्ष रास्ता बंद के दिन तो दूसर पक्ष नयाले बस से कायद करें जहां नयाले तहसीलदार का ही अधिक्रमण हटाई के रास्ता बहाल करें के आदेर दिन जोने के बाद तहसीलदार और पुलिस के टीम जैसी भी मसीन कलाई के अधिक्रमण कारी महिलन का आगे कई दिन अतना नहीं बलकी भारी पुलिस के मौझूदगी माही महिला जेसी भी के सामने लेट के काम माही बाधा उत्पन कई दिन तो वह अधिक्रमण हटावे वाली टीम का उड़िटा पाउन लोटे परा एतना नहीं पुलिस के हाथ पुलिस उनके साथ मारपीट करिंग जबकि तहसील दार बताये हैं कि अतिकबर कारिन के खिलाफ बिविन धारन के तहत मामला का पंजीबत की इनका है यह पूरे घटना जवा तहसील के जनकाई गाओ के आई आई दिखाई थे सलकी घटना और सुनाई थे तहसील दार और अच्छे जाना से अच्छे न चलिजाए अच्छे जारे हैं अरे मशीन के आगे मद भीजिए मैं मशीन का ज़िए क्या नाम में भाइशाब अपका? मेरा नाम सत्यंद कुमार सुखला है, मैं ग्राम जन कहाई कला का हूँ क्या अतकरमान का मामला था, वो क्या मामला था? मामला ये था कि सर रास्ता बंद किये हैं, बहुत बिनों से तहसीलदार साहब आपर कलेक्टर और HDM साहब का आदेश है हमारे पास और उन्हों ने जो है नव फुट का आदेश किया, सर वो जो है अब जहां हम लोग रास्ता नहीं करते हैं, रास्ता पूरी तरह से बंद किये हैं, तो गाली गलाउज करने लगते हैं, लाटी जान से मानने की धंकी देते हैं कल क्या हुआ था, कल सर आये थे तहसीलदार साहब अतिकरमार हटवाने के लिए और वो जो है हटवाने लगे तो एक मतलब लेडी जो है प्रचाची है वो बिहोस हो गई और बहुत लेकि हाट टेक हो गया और सर भाग गये लेके तो साहब वो सर लोग जो है लेके गए कि हम बार डिकाइडे से फड़ पकड़ के थोड़ा अहला लेकिन जब रास्ता नई खूला तो सर पकड़ने की भी कोई जरूरन नहीं थी सर सासंसी अपके क्या मांगे सासंसी मेरा ये मांगे सर मेरा इसाथ हूचिन है कि आ जैसार और रास्ता मुझे दिया दिया जैकि हम लोग पर दोगा रहा हैं सर मर रहे हैं हम लोग बहुत परिशान है सर आपका क्या नाम है जारा सिरी का शुक्र कल क्या बिबाद हुआ था तिक अधे सरहा तहसी जार साहब रस्ता खुलवारों के रहें साहब हमार रस्ता बंजी हुं तो हुँ गवे नहीं है खंभा रहा तो जोंग तो बिर्णा परजे आप पोलिस हाँ बढ़ियो का है देखा रही हो पुलिस के दवारा मारपी जा जोगा पुछ भी नहीं वार मारा पीछ डिखाता है पूरा देखके रहा है ज्मार आपका देखें किसी भी बेक्ति को पुलिस की द elders ना मेरे की गई है मेला, उने गहा कि आमने दक्का दिया सामने से और बीहोष हो गई किलिगे महिला घर के अंदर थी उसको जब जेसी भी हमारी पहुची है बाड़ी हटाने के लिए चार साल से पेंडिन था रास्ते का विवाद रास्ता में बाधा पैदा का रखा है दूसरे फ्रेमिली ने आवगमन अवरुद्ध है जेसी भी न जाने पाए उन्होंने रास्ते में बा उन्होंने कारवाही बाधित किया सरकारी कार में बाधाउत पंद कर दी और न्याले अपर कलेक्टर के आदेश की अवग्यां की अंतता हमें वापस आना पड़ा न तो किस अवरत को मारा गया और नो कुछ हुआ बेवोशी के नाशक उसने जरूर किया था तो उसको तुरं नाटाओं ने उसकी जाच की अजाच में पूरता स्वस्थ पाया किसी प्रकार की कोई बीमारी नहीं थी उसने मरने और वेहोशी होने का जूठ नाटा करके सरकार को बदनाम किया रहा हुआ जो फर्यादी है सर तो उसका अठकमडब हटेगा या तो इनकी उपर कोई कारवाही होगी ची नहीं होगी फर्यादी का तिक्रमड नहीं हटवाई लोगों के बाधा पैदा करने के करण इसलिए उनके खिलाब भारती दंड विधान की धारा 188 शासकी कार में बादा पुलिस और प्रशासन के जाने पर लोटा दिया गया है और मरने और बेहोशी का नाटक करके बदनाम किया गया है जहां जिला के चितरंगे पुलिस 24 घंटे के भीतर चोर गिरों के परदा फास करें के बाद उनका गिरफतार की इनगा चार फरवरी का ही फर्यादी लगंधारी यादो जो उनके सासकी उतकृष्ट विध्यालाई चितरंगी के प्राचार्या ही उठानवा रिपोर्ट दर्च कर आए रहे कि आजात वेक्ती विध्यालाई के कीमती समान चुरा लईगा है जोने के बाद उपनी रिच्छा विने सुकला के दिसा निर्देश और SDP मरवा राजी पाठाव के मारदेशन मही संदेहिन का पुलिस हिरासत मलेंगा जो उनके चोरी करब का सुईकार करी नहीं ही वे वहें चोरी करे गए समान के अनुमानी कीमत तीन लाग बावन हजार रुपी अबताई जाला ही वे वहें थाना चितरंगी माही अपराद का पंजीबत कई के निया लाइवा पेस के इन गावाई सिग्रावली से विने यादों की रिपोर्ट दिनान चाप्ड़ 2022 को चितरंगी उतकर्ष्ट मिध्याला के प्रचार द्वारा थाने में आकर सुचना दे गई कि अग्याद चोरों ने उनके कप्च का ताला तोड़कर एवां कंप्यूटर लेब का ताला तोड़कर उनके कप्च से एलिटी टीवी डीवी आर सीजी प्रचार देख लेवां कंप्यूटर लेब से साथ कंप्यूटर और सीप्यू वगेरा चोरी करिये गए हैं सुचना के अधार पर अधारा तीनसो असी एवं चांटाशन तामनाई बिजी का मामला पंजीवाद्यकर विश्चना में लिया गया एवं गटना के संबंध में व राती करिब 11.30 के आसपास से राके सुप छोटू बारी एवं अनूप सिंगोन और फलाला इसकूल के आसपास देखे गए से संदेख या अलहार पर दोनों को घड़ से उठाया गया में उठाने ला कर सकती से पूर्च नाश की गई तो दोनों ने चोति करना श्विकार किय एवं उनके घर से लगवक चूरी या तिन लगवामन हजार कमश्रू का बरामच किया गया आज दोनों को घ्रबतार करके न्याला वेज दिया गया है अब मामले के अगदिन भी विशना चाहरी तब है अगए आज के बुलिटिन मेतने तब तक कि लामे देए इजाज़त द देखत रहे मारवेंद के बगेली समाचार साथ है चैनल का लाइक सब्सक्राइब और शारो जरूर करें नमस्कार